आज मैं आप सबके साथ फ्राइ मसाला भिंडी की रेसिपी माइक्रोवेब में किस तरह से बनाई जाती है वो मैं आप से शेयर कर रही हूँ यह रेसिपी बहुत सिंपल है होप यह रेसिपी आपको पसंद आएगी चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने 400 ब्रैम्प भिंडी को काटके वाश करके एकदम ड्राइ करके इस तरह से रख लिया है भिंडी एकदम ड्राइ होनी चाहिए और उसी में आट कर लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट और साथ ही में आट कर लेंगे पाउडर, 1.5 पून हल्दी पाउडर, 1.5 पून कश्मिरी लाल मिर्ज आप ग्रीन चिली भी इसमें आट कर सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ ही में आट कर लेंगे टू मीडियम साइज का स्लाइस किया हूँ अगर आपको अनियन ज्यादा पसंद है तो आप एक् इन चिली भी आट कर लिए और साथ ही में अट कर लेंगे वन स्पून कुकिंग ओल आप रिफाइन ओल भी आट कर सकते हैं आप मस्टर्ड ओल भी इसमें आट कर सकते हैं इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत ही क्विकली ये रेसिपी माइक्रोवेब में रेडी हो जाती है और भिंडी भी काफी टेस्ट में कोई ऐसा फरक नहीं आता जिस तरह से हम गैस पर बनाते हैं टेस्ट इसका बिल्कुल वैसे ही मिलता है जैसे हम खाते हैं माइक्रोवेब में कोई इसका टेस्ट बिल जो है माइक्रोवेब बॉल में आप इसको कुक कर सकते हैं या फिर जो माइक्रोवेब की जो बेकिंग प्लेट होती है आप उसमें भी जो है इसको कुक कर सकते हैं तो मैं इसको इस प्लेट में ट्रास्फर कर देती हूं तो अब इसमें मैंने इसको ट्रांसफर कर लिया है तो इसे अब हम माइक्रोवेब में सेट कर लेते हैं कि यहां पर मैंने माइक्रोवेब को अन कर लिया है इसमें हम हाई रैक को सेट करेंगे और उसी के उपर इस ट्रे को रख देंगे इसके बाद microwave का convection mode हम on करेंगे और सबसे high power पेस को set करेंगे 230 degree पे मैंने इसको set कर लिया है और इसको कम से कम 9-10 minutes के लिए मैंने इसको start कर दिया है 9 minutes मैंने set करके इसको start कर दिया है 9 minutes बाद हम इसको check करेंगे तो 9 minutes के बाद यह देखिए भिंडी उपर की तरफ से कोक हो गई है अब हम इसको अच्छे से mix कर लेंगे ताकि जो नीचे का जो इसका पार्ट है वह भी अच्छे से कोक हो जाए तो इस तरह से हम इसको सारी भिंडी को turn कर लेंगे और उसी प्रोसेस से फिर से हम इसको माइक्रोव में कन्वेक्शन मोड पर फिर से कोक करेंगे तो मैंने फिर से इसको सेट कर लिया है नाइन मिनट्स के लिए तो ये देखे नाइन मिनट्स भी हो चुके हैं अब जो है ये नाइन मिनट्स भी फिनिश हो गए हैं और धिनिश के शुछद के च nalv physician लियंगे अगली भार नहीं रेसिप के साथ तब तक अपना खियाल रखेगर थैंक्स पर वाचिंग टेक क्यार बाइ झाल झाल